अमेरिका और पश्चिमी देशों की दखलंदाजी से दुनिया के किसी न किसी कोने में जंगी आग धधक रही है रूस युक्रेन युद्ध हो या फिर मिडिल इस्ट में जारी सैन संग हर्ष वहीं उत्तर दक्षिन कोरिया के बीच की दुश्मनी में भी अमेरिका का बराबर हाथ रहा है ऐसे में अमेरिका और उसके सहयोगी देशों के खिलाव धीरे धीरे कई देश एक जुट हो रहे हैं इसमें रूस इरान उत्तर कोरिया सब से आगे है इन देशों में पश्चिमी देशों को चुनोती देने के लिए एक दूसरे के साथ सैने सहयोग बढ़ा दिया है इन देशों की जुगलवंदी ने पश्चिमी देशों की बेचैनी बढ़ा कर रख दिये माना जा रहा है कि इन देशों के बढ़ते संबंदों से अमेरिका तक में खल बली मची है हाल ही में दावा किया गया कि मिडिल इस्ट में जारी तनाफ के बीच रूस इरान को मदद कर रहा है इरान ने रूस से अत्यादुनिक मिसाइल डिफेंस सिस्टम समेट कई हथियार मागे है रूस ने भी तुरन थरकत में आते हुए तहरान को अपने एडवान सेर डिफेंस सिस्टम और रडार भेजना शुरू किया रूस ने ये डिलिवरी ऐसे समय पर शुरू की है जब इरान ने इसरायल के खिलाफ हमले की धम की दी माना जा रहा है कि रूस शुपके से तहरान को शक्तिशाली S-400 की सप्लाई भी कर रहा है बीते दिनों रूसी सुरक्षा परिशत के सचिफ सरजेई शोईगू तहरान दोरे पड़ थे इरान और रूस की बढ़ती नजदीकियों से पश्चिमी खेमे में हलचल दिखाई दी शोईगू ने इरानी राश्रपती मसूत पेजिश्कियन से मुलाकात की थी दावा है कि रूस अपने जंगी बेड़े से सकंदर मिसायल सिस्टम सु-35 फाइटर जेट मरमंस्क बीन इलेक्ट्रोनिक वारफेयर समेट कई खतरना खतियार दे रहा है इस बीच इरान और उत्तर कोरिया की दोस्ते भी पश्चमी देशों की आँखों में खटकने लगी है उत्तर कोरियाए नेताओं ने हाल में तहरान की यात्रा कर एक साथ अपने विरोधियों को कई संकेत दिये इस पर अमेरिका की बॉकलाहट भी उनके बयानों से साफ तोर पर जलकी अमेरिकी विदेश विभाग ने कहा कि वाशिंग्टन ऐसी गति विदियों के लिए प्रतिबंधू समेथ सभी उपलब दुपकरणों का इस्तमाल करेगा मालूम हो कि उत्तर कोरिया और इरान के मजबूत संबंध पहली बार देखने को नहीं मिले साल 1980 के दौर में भी दोनों देश महत्वपूर्ण साज़ेदार रह चुके हैं इरान इराक युद्ध में उत्तर कोरिया की ओर से तहरान को SCUDB बैलिस्टिक मिसाईले पारंपरिक हतियार ट्रेनिंग और मिलिटरी अडवाइजर मुहिया करा चुका है उत्तर कोरिया उस युद्ध के दोरान इरान की सीधे मदद करने वाले दुनिया भर के बहुत कम देशों में से एक था इस मदद के बाद इरान के ततकालिन राश्चपती ने उत्तर कोरिया का दोरा कर पश्यमी देशों के खिलाफ हुकार भरी थी अली खामेनई ने कहा था कि यदि बड़े देश प्रगतिशील देशों को धमकी देते हैं तो प्रगतिशील देशों को बदले में उन्हें धमकी देनी चाहिए आपने कोरिया में साबित कर दिया कि आपके पास शक्ती है अमेरिका का सामना करने के लिए इससे साफ है कि पश्यमी देश इरान और उत्तर कोरिया की पुरानी दोस्ती को कम नहीं आख सकते हैं अमेरिका को चुनोती देने के लिए उत्तर कोरिया के तानाशा किम जोंगुन किसी भी हद तक जा सकते हैं वहीं इरान इजराल पर हमला करने के लिए बेकरार बैठा है, अली खामी नहीं धमकी दे चुके हैं कि खून का बतला खून से लिया जाएगा, ऐसे में पश्चिमी देशों के वर्चस्व को अब सीधी सीधी चुनौती मिलती दिख रही है, अमेरिका समेत नाटो देशों को यह डर सताने लगा है कि उत्तर कोरिया इरान को अपनी इंटर कॉंटिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल दे सकता है, माना जा रहा है कि इरान को मिसाइले देकर उत्तर कोरिया अपनी मिसाइलों की लाइव टेस्टिंग कर रहा है कि वह पश्चिमी देशों के डिफेंस सिस्टम से बच कर तबाही मचान पाती है या नहीं